Welcome to Nand Kishore classes. बहुत से parents को ये कंप्लेंट रहती है कि उनके बच्चों का Maths में इंटरेस्ट नहीं है, या छोटे बच्चों को कि उनको Maths के table याद नहीं होते, table लिखने में मुश्किल करते हैं। तो हमारे आज के video में Maths की table लिखने की, Multiplication table की ऐसी tricks करेंगे कि बच्चों का डेफिनेटली Maths में इंटरेस्ट बनेगा। तो टाइम नहीं लेते हैं ज़्यादा, जल्दी से शुरू करते हैं। ध्यान से देखिए, बोर्ड पर आपके सामने है table 3 और 6 लिखने की सबसे पहली ट्रिक जो आज करने वाले हैं। ध्यान से देखिएगा, 3 का table लिखने के लिए सबसे पहले करते हैं कि क्या करना है हमें। सबसे पहले हमें 1 2 3 ये कुछ वैल्यूज लिख रहे हैं, ये कैसे लिखनी है बड़े ध्यान से देखिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। काउंटिंग लिखनी बहुत आसान है, राइट। तो एक बार काउंटिंग लिख दी 1 टू 9 तक, बस पैटर्न याद रखना है कि किस तरीके से लिखी गई है। आगे देखिए क्या करना है, बिल्कुल आसान। ये देखिए 0 0 0, पहली लाइन में 0 आएगा, दूसरी लाइन में 1 और तीसरी लाइन में 2। ध्यान से देखिए 3 का table बन रहा है और 3 वन ज़ार 3, 3 टू ज़ार 6, 3 थ्री ज़ार 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 और 3 टेन ज़ार 30। तो बहुत आसानी से देखो 3 का table कितनी आसानी से लिखा जा सकता है। अब 3 का table कनेक्टेड है 6 के table से। कैसे 6 के table से कनेक्टेड है ये देखिए, ध्यान से देखिएगा कैसे करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। अभी तक तो वही किया जो हमने पहले किया था। आगे देखिए क्या करना है। ये देखिए 0 1 2 0 1 2, अगर आप वर्टिकली देखें तो काउंटिंग बन रही है 0 1 2, तो इसी को कंटिन्यू करते हैं। कैसे? 0 1 2 3 4 5, 3 4 5, 3 4 5। जैसे याद रखना चाहें वैसे रखें, चाहे 3 याद रख लो पहली लाइन में, दूसरी लाइन में 4, तीसरी में 5, चाहे आप वर्टिकली याद रख लीजिए। और लास्ट में देखिए 60, 6 टेन ज़ा 60। अब आप देखेंगे, आप सोचोगे कि ये 60 लिख दिया, 6 का table कहां बना। अब देखिए समझिए इसको। सबसे पहले बॉक्स में हमारे पास table बन गया किसका, 3 का table बन गया। अब 6 का table कैसे इसमें से बना उस चीज को समझना है। कैसे, यहां पे देखिए, ये मैं टिक लगा रहा हूं कुछ वैल्यूज पे स्क्वायर में। ये देखिए पहली लाइन की मिडल टर्म, दूसरे की दोनों कॉर्नर वाली और उसके बाद मिडल टर्म। अगले बॉक्स में फिर से मिडल, ये दोनों कॉर्नर्स वाली, फिर से मिडल। अब इन टिक लगाई हुई टर्म्स को बड़े अच्छे से देखिए क्या पैटर्न बन रहा है। ये देखिए, ये बॉक्स नजर आ रहा है, इधर देखिए यहां पर भी एक बॉक्स, स्क्वायर बॉक्स बीच में बनेगा, यानी कि ये देखिए सिक्स वन ज़ार सिक्स, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ार एटीन, सिक्स फोर ज़ार ट्वेंटी फोर, और इधर मिडल में सिक्स फाइव ज़ार थर्टी, then six six ज़ार थर्टी सिक्स, सेवन ज़ार फोर्टी टू, एट ज़ार फोर्टी एट, नाइन ज़ार फिफ्टी फोर एंड सिक्स टेन ज़ार सिक्सटी। तो थ्री और सिक्स का टेबल इस तरीके से लिखा जा सकता है। जहां बच्चों को टेबल याद ना हो ये ट्रिक परोस दीजिए, इससे उनका Maths में इंटरेस्ट बनेगा, राइट। चलिए नेक्स्ट ट्रिक की तरफ चलते हैं। चलिए फोर और फाइव का टेबल देखते हैं कैसे tricks यूज करके किया जा सकता है। ध्यान से देखिए, फोर का टेबल स्टार्ट करते हैं। इसमें देखिए हमने दो प्लस के निशान बनाए हैं और दो बॉक्सेस बीच में लगाए हैं। ये बॉक्स लगाना जरूरी नहीं है, सिर्फ आपको दिखाने के लिए ऐसा लगाया गया है ताकि अच्छे से आ, समझ आए। अब देखिए यहाँ पे शुरुआत कैसे करनी है, नीचे से जीरो, इवन नंबर लिखेंगे zero two four six eight, zero two four six eight, और इसी तरह से यहां भी zero two four six eight. अभी तक बिल्कुल आसान है, मुश्किल नहीं है। Zero two four six eight even numbers लिखे हमने, और इसके बाद zero zero one one two, counting देखिए सीक्वेंस में है जीरो जीरो वन वन टू, और इसके बाद ये एक बार टू आया फिर टू से शुरू करना है, टू टू थ्री थ्री फोर। देखिए फोर का टेबल तैयार है हमारे पास। फोर वन ज़ार four, eight, twelve, sixteen, twenty, twenty four, twenty eight, thirty two, thirty six, forty. बड़े आराम से ये बच्चों को समझ आती हैं और इंटरेस्ट क्रिएट होता है। फाइव का टेबल देखिए, फाइव का टेबल वैसे बच्चों को याद होता है, मुश्किल नहीं होता क्योंकि फाइव तो टिप्स पे फिंगर्स पे भी काउंटिंग बच्चे आसानी से कर लेते हैं, लेकिन फिर भी इनको एक बार लिख के देखते हैं। सबसे पहले क्या करना है इसको लिखने के लिए, zero one one two two three three four four and five. ये पैटर्न बड़े आराम से बच्चे लिख सकते हैं। और इसके बाद हमें क्या करना है, five zero five zero five zero five zero five zero. तो फाइव का टेबल भी देखिए बड़े आराम से लिखा जा सकता है। अभी तक हमने थ्री फोर फाइव और सिक्स ये tables कवर कर लिए हैं। चलिए आगे चलते हैं, चलिए आगे देखते हैं सेवन एट और नाइन ये कैसे करना है हमने। अब सेवन का टेबल देखिए, सेवन का टेबल लिखने के लिए यहां से शुरू करते हैं, one two three four five six seven eight nine. सबसे पहले हमने वन से लेकर नाइन तक काउंटिंग लिख लेनी है। जैसे ही वन से लेकर नाइन तक काउंटिंग लिखी और इसके बाद देखिए जीरो वन टू, फर्स्ट रो में zero one two, then two three four. अब ये फोर पे खत्म हो रहा है, आगे फोर से ही स्टार्ट करना है, फोर फाइव और सिक्स, यानी कि zero one two टू पे खत्म हो रहा है तो टू से ही स्टार्ट करना है, टू थ्री फोर, फोर से खत्म हो रहा है फोर से स्टार्ट करना है, फोर फाइव सिक्स और लास्ट में सेवन टेन जार सेवेंटी। तो देखिए सेवन का table बड़े आराम से लिखा जा सकता है। आगे चलते हैं एट और नाइन के table पे। एट का table कैसे लिखना है? एट का table लिखने के लिए आगे हम ऊपर से स्टार्ट करेंगे, इवन नंबर्स को डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखेंगे। कैसे लिखना है देखिए ध्यान से, eight six four two zero, right. ये डिसेंडिंग ऑर्डर में इवन नंबर्स को हमने लिखा एट से लेकर जीरो तक। इसके बाद फिर से सेम आगे फिर eight six four two zero, pattern same है, पहले एट से जीरो तक लिखा, दोबारा फिर एट से लेकर जीरो तक लिखा। अब क्या करना है देखिए ध्यान से, zero one two three four, counting में कोई गड़बड़ नहीं है, जीरो से लेकर फोर तक लिखा, लेकिन चेंज क्या है, यहां पे एक मैं निशान लगा रहा हूं, इसके बाद फिर से फोर से शुरू करना है आपने। क्या करेंगे, फोर फाइव सिक्स सेवन एट, लीजिए एट का table तैयार। बिल्कुल आसानी से करो, कोई मुश्किल काम नहीं है बच्चों के लिए। अब नाइन का table देखिए, नाइन का table तो बहुत ही आसान है। कैसे, ये देखिए zero one two three four five six seven eight nine, zero से नाइन तक काउंटिंग लिखी, राइट, ऊपर से नीचे की तरफ। अब नीचे से ऊपर की तरफ counting zero one two three four five six seven eight nine, ये देखिए नाइन का table भी तैयार। तो हमने अभी तक थ्री से लेकर नाइन तक सिंगल डिजिट वाले सभी tables कवर किए। टू का नहीं किया जी, टू आसान है बिल्कुल, बच्चों को इजीली याद हो जाता है। अब नाइन तक करने के बाद स्टार्ट होते हैं two digit numbers. Two digit numbers की कई tricks हम ऑलरेडी करवा चुके हैं। आज हम टू डिजिट नंबर की एक ऐसी ट्रिक करने वाले हैं कि आप इलेवन से 99 तक कोई भी table हो उस एक सिंगल ट्रिक को यूज करके बच्चों को याद करवा सकते हैं। तो चलिए ध्यान से देखिए क्या है वो ट्रिक। अब किसी भी टू डिजिट नंबर का table करने से पहले एक चीज याद रखनी जरूरी है कि बच्चों को नाइन तक के table याद होने चाहिए। नाइन तक के table अगर बच्चों को याद है तो टू डिजिट नंबर का कोई भी table बड़े आराम से लिखा जा सकता है। चलिए स्टार्ट कर रहे हैं, ट्वेल्व के table से शुरू करेंगे। ये देखिए, अगर ट्वेल्व का table करना हो तो पहले ट्रिक सुनिए कि क्या करना क्या है। देखिए एक डिजिट टू है हमारे पास, एक वन का है, दोनों का table लिख लेना है।
दोनों का table लिख लेना है। वन का तो देखिए आराम से आप लिख सकते हैं। वन क्या है, वन वन ज़र वन, वन टू ज़र two, three four five six seven eight nine और वन टेन ज़र टेन। तो वन के लिए तो वन से लेकर टेन तक एक तरह से काउंटिंग ही आएगी। टू के लिए देखिए क्या होगा। अब टू का table क्या होता है, टू वन, अच्छा इस तरह से ब्रैकेट में लिख सकते हो आप, टू वन ज़र टू, ये ब्रैकेट में लिख दीजिए, आसान रहेगा। टू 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 ज़र four, six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen twenty, इसको रख दीजिए ब्रैकेट में, ठीक है। एक स्टेप एक्स्ट्रा है बस, सिर्फ एक स्टेप पूरा table लिखने से। अब क्या होगा, देखिए वन और टू तो वैसे ही ट्वेल्व ही रहेगा, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, टू और फोर ट्वेंटी फोर, थ्री और सिक्स थर्टी सिक्स, ये हमारा अब table बन रहा है। फोर और एट फोर्टी एट। अब डिफरेंस कहाँ पे है, यहाँ पे जब ये टू डिजिट नंबर्स आने शुरू हो जाए तो भी कोई घबराना नहीं है, ये पीछे वाला जीरो एज it is और ये जो वन है इसे फाइव में ऐड कर देना, बस इतना ही काम करना है। फाइव प्लस वन क्या है, सिक्स। अब इधर देखिए ये टू एज it is, ये वन जो है सिक्स में ऐड करेंगे तो सेवन। अब देखिए ये फोर एज it is, seven में वन ऐड करेंगे तो eight, six as it is, one में एट ऐड करो नाइन, एट और नाइन में वन ऐड करेंगे तो टेन, ये जीरो एज it is, two में टेन ऐड करो तो ट्वेल्व। देखिए ट्वेल्व का table अब हमने बड़े आराम से लिखा। अगर नाइन तक याद है तो इसके बाद 99 तक, मैंने पहले भी कहा था कि बड़े से बड़ा table बड़े आराम से लिख सकते हैं। चलिए एक table और ट्राई करते हैं, सिक्सटीन का table लिख के देखते हैं। अब सिक्सटीन का table लिखेंगे तो वन का तो सीधी काउंटिंग है, one two three four five six seven eight nine और टेन। सिक्स के table के लिए, सिक्स का table क्या है, ये देखिए six twelve eighteen twenty four thirty thirty six forty two forty eight fifty four sixty. Six का table याद जरूर होना चाहिए। और इसके बाद देखिए ब्रैकेट में लिखो ना लिखो, हमें रिजल्ट समझ आना चाहिए। वन और सिक्स सिक्सटीन बिल्कुल ठीक, ये पीछे वाला टू एज it is, ये वन इधर ऐड करो थ्री हो जाएगा, eight as it is, one three में ऐड करो तो फोर हो जाएगा, ये पीछे वाला four as it is, two four में ऐड करो तो six, zero as it is, five three में ऐड करो एट, ये पीछे वाला six as it is, six plus three nine, two as it is, seven plus four eleven, eight as it is, eight plus four twelve, 4 as it is, 9 plus 5 14, ये 0 एज इट इज, 10 प्लस 6 16। देखिए 16 का table हम सिंगल स्टेप में, कोई इसमें हमें टाइम नहीं लगा ज़्यादा। अभी कुछ लोग सोचेंगे जी दो बार लिखना पड़ता है, रफ में लिखो। अगर किसी बच्चे ने कॉपी पे अगर table लिखना है, ये काम रफ में हो सकता है, वहां से ये आइडिया हो सकता है, इसको लिख सकते हैं, अपना लिखा हुआ चेक कर सकता है, राइट। तो सिर्फ 16 ही नहीं, हम थोड़ी बड़ी वैल्यूज भी लेके देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। अभी 16 के बाद स्टार्ट करते हैं, 27 का करते हैं। 27 का table देखिए, 27 का करना है तो देखिए रूल सेम, जो रूल हमने पढ़ा है उसी रूल को कंटिन्यू करेंगे। अब देखिए 2 का table लिखना है सबसे पहले, 2 4 6 8 10 12 14 16 18 और 20। 2 का table लिख लिया। अब 7 का, 7 14 21 28 35 42 49 56 63 70। 7 का table लिख लिया, इधर 2 का table लिख लिया, तो बस 27 का हमारे सामने तैयार है। कैसे तैयार है? पहले नंबर पे 27, ये पीछे वाला 4 एज इट इज, इस 1 को 4 में ऐड करेंगे तो 5, 1 और 6 प्लस 2 8, पीछे वाला 8 और 8 प्लस 2 10। ये ट्रिक हर जगह पर चलेगी। ये 5, 10 में 3 ऐड किया 13, पीछे वाला 2 लिखिए 12 प्लस 4 16, 9 लिखिए 14 प्लस 4 18, पीछे वाला 6 लिखिए तो 16 प्लस 5 21, पीछे वाला 3 लिखा 18 प्लस 6 24 और ये 0 20 प्लस 7 27। मैं 99 तक आपको बार बार कह रहा हूं, थोड़ी बड़ी वैल्यू लेके देखते हैं। 64 का table लिखते हैं, किसका table लेते हैं? 64 का table लेते हैं और लिख के देखते हैं। पहले आपको 6 का table लिखना पड़ेगा। 6 का table क्या होता है? 6 12 18 24 30 36 42 48 54 एंड 60। 6 का table इजीली लिख लिया। 4 का table 4 8 12 16 20 24 28 32 36 और 40। दो tables हमने 6 और 4 के लिखे। 64 का हमारे पास तैयार है। कैसे तैयार है देखिए 64, अब यहां पर देखिए 8 एज इट इज और 12 भी एज इट इज। यहां पर तो सीधा हमारे पास क्योंकि सिंगल डिजिट है इधर, जब 2 डिजिट बनेगा तभी प्रॉब्लम आएगी। अब यहां पर देखिए 12 है तो 2 एज इट इज, इस 1 को 18 में ऐड करेंगे तो 19, ये 6 एज इट इज, 24 प्लस 1 25, ये 0 एज इट इज, 30 प्लस 2 32, 4 as it is, 36 plus 2 38, 8 as it is, 42 plus 2 44, then 2 as it is, 48 plus 3 51, 6 as it is, 54 plus 3 57 और लास्ट में 0 as it is, 60 plus 4 64। तो देखिए 64 का table हमारे पास तैयार है। तो आज हमने जो tricks पढ़ी हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग tricks हैं। हमने 3 से लेकर 99 तक tables कैसे लिखने हैं ये सब चीज़ें कवर की हैं। अभी कुछ लोगों के मन में ये सवाल होगा, क्या सवाल होगा कि इससे तो table लिखने तो सीख जाएंगे लेकिन याद कैसे होंगे। तो मैं आपको बता दूं, छोटे बच्चों की लिसनिंग स्किल्स बहुत अच्छी होती हैं। अगर बच्चों को tables आप याद करवाना है तो आपको बोल के याद करवाना पड़ेगा, बोल के ही याद करवाया जाता है। छोटा बच्चा जब 1 साल का 1.5 साल का घर पे जब लोग बोलते हैं ना तो बोल बोल के सब कुछ सीख जाता है, उसे स्पेशल कुछ नहीं पढ़ाना पड़ता। तो एज कम होती है, 4 साल 5 साल की एज में tables याद करवाने जब शुरू करवा देते हैं तो उस एज में ये tricks बच्चा यूज़ कर पाए ना कर पाए बाद की बात है। सबसे पहले बोल बोल के याद करवाइए उसको। जितना आप बोलोगे table रिसाइट करोगे, रेसिटेशन ऑफ tables अक्सर क्लासेस में छोटे बच्चों को टीचर्स क्लास में करवाते हैं। उसका एक रीज़न है, बच्चों में इम्पैक्ट रहता है, अच्छे से बच्चे याद कर पाते हैं। तो छोटे बच्चों को आप tables याद करवाने के लिए parents को भी मेहनत करनी पड़ती है। आप बोलिए, आप गाइए in the form of song, ताकि बच्चे जल्दी से उसको कैच कर सकें। बहुत सारे सॉन्ग्स बच्चों को याद हैं, छोटे-छोटे बच्चे ऐसे ऐसे सॉन्ग गा लेते हैं जो शायद हम लोग नहीं गा पाते। क्यों? सुनते हैं और सीखते हैं। तो इसलिए मैं बार-बार कह रहा हूं कि tables को बोल-बोल के याद करवाइए। हाँ, लिखने का अपना एक अलग तरीका है। कुछ बच्चे जो नहीं बोल के भी याद कर पाते, उनका इंटरेस्ट नहीं बन पाता, ये सारी tricks फिर काम आती हैं क्योंकि तब उनका Maths में इंटरेस्ट बनता है। जब उनको लगता है कि मेरे को 6 का table नहीं आ रहा, 7 का नहीं आ रहा, आप शौक से उसको बोलते हैं कि ये देख मेरे पास एक आइडिया है, हम ऐसे करते हैं, तो वो अल्टीमेटली उसके माइंड में ये इंटरेस्ट क्रिएट होता है, उसको एंजॉय होने लगता है कि हाँ दूसरा रास्ता भी है। तो बस यही रास्ते हमने इस ट्रिक से दिखाने की कोशिश की है। I hope आपको ये video पसंद आया होगा। हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.